Electric Dipole. अगला टॉपिक क्या है? Electric dipole. देखो डायपोल का मतलब क्या होता है? डाई मतलब दो, दो पोल। अगर एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव चार्ज जिनका मैग्नीट्यूड बराबर है और उनको बिल्कुल पास पास रख दिया जाता है तो इस सिस्टम को ही हम क्या बोलते हैं? Electric Dipole बोलते हैं। Electric Dipole का मतलब है a system of two equal and opposite charges separated by a small distance. In charges के बीच में जो डिस्टेंस है वो स्मॉल होनी चाहिए, लेकिन ये नहीं कि एक यहाँ पे रख दिया, एक एक किलोमीटर दूर रख दिया चार्ज, फिर वो Electric Dipole नहीं है। डायपोल के लिए क्या जरूरी है? दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड बराबर हो। पहली बात तो ये, अगर ये क्यू है तो ये माइनस क्यू होना चाहिए, मतलब दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है लेकिन ये अपोजिट नेचर के हैं, ठीक है। साथ ही इन दोनों चार्जेस के बीच में जो डिस्टेंस है वो स्मॉल होनी चाहिए, तो हम इसको क्या बोलेंगे? Electric Dipole बोलेंगे। क्लियर है ये बात? अच्छा, ये रियल में होता है क्या? हाँ जी, रियल में होता है। जैसे मान लो कि एच सी एल मॉलिक्यूल है, अब एच सी एल मॉलिक्यूल में आपको पता है कि हाइड्रोजन और क्लोरीन ये दो एटम होते हैं, और हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देता है तो इसके ऊपर प्लस ई चार्ज होता है और इसके ऊपर माइनस ई चार्ज होता है, और दोनों एटम्स के सेंटर्स के बीच में एक स्मॉल डिस्टेंस होती है, तो इस पे प्लस ई चार्ज है, इस पे कितना चार्ज? प्लस ई, इस पे माइनस ई, और दोनों के सेंटर्स के बीच में एक स्मॉल डिस्टेंस, तो ये क्या बन गया? ये एक Electric Dipole ही तो बन गया। तो ऐसे Electric Dipole रियल में होता है, ठीक है। अच्छा, ये जो Electric Dipole है इसके लिए कुछ बेसिक टर्म्स है जो आपको याद रखनी है। जैसे इन दोनों चार्जेस के बीच में जो डिस्टेंस है उसको नॉर्मली हम टू ए से रिप्रेजेंट करते हैं, और इन दोनों चार्जेस को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है, है ना, इसको हम बोलते हैं डायपोल एक्सिस। क्या बोलते हैं इसको? Dipole axis. तो कभी भी एक्सिस ऑफ द डायपोल की बात हो ना कि Electric Dipole की एक्सिस क्या है, तो एक्सिस का मतलब ये होता है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को ज्वाइन करने वाली लाइन। इसी लाइन का नाम क्या है? डायपोल एक्सिस, ठीक है। अच्छा, ये जो डायपोल एक्सिस है, इस डायपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर सेंटर से पास होने वाली जो लाइन होती है, ये वाली लाइन, इसको हम बोलते हैं इक्वेटोरियल लाइन। क्या बोलते हैं इसको? इक्वेटोरियल लाइन या इक्वेटोरियल एक्सिस भी बोल सकते हैं इसको। देखो दो लाइन है, एक तो चार्जेस को ज्वाइन करने वाली लाइन है, इसको तो क्या बोलना है? डायपोल एक्सिस, और इस डायपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर सेंटर से पास होने वाली ये जो लाइन है इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे इक्वेटोरियल लाइन। क्लियर है ये बात? अच्छा, अगर आपको पूछा जाए कि Electric Dipole का टोटल चार्ज कितना होता है, टोटल चार्ज, तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को ऐड कर लो, तो टोटल चार्ज कितना आएगा बोलो?
जीरो आएगा ये तो, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो टोटल चार्ज किसी भी Electric Dipole का जीरो होता है। तो क्या ये Electric field प्रोड्यूस नहीं कर सकता? अगर टोटल चार्ज जीरो है तो Electric field प्रोड्यूस होगा क्या इसके आसपास? होगा। क्यों? क्योंकि दोनों चार्जेस एक पॉइंट पे नहीं है। वैसे टोटल जीरो है इनका, लेकिन एक ही पॉइंट पे अगर ये चार्ज होते तो दोनों के Electric field आपस में परफेक्टली कैंसिल हो जाते, लेकिन क्योंकि ये दूर दूर रखे हैं तो दोनों चार्जेस की जो Electric field है वो परफेक्टली एक दूसरे को कैंसिल नहीं कर पाएंगे, इसलिए इसके आसपास आपको Electric field मिलेगा। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम में कि एक Electric Dipole का टोटल चार्ज जीरो होता है, तो बताओ कि वो Electric field प्रोड्यूस कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो Electric field प्रोड्यूस करेगा क्योंकि दोनों चार्जेस एक स्मॉल डिस्टेंस से सेपरेटेड हैं, इसलिए इनके बीच में आपको Electric field मिलता है। ठीक है। अच्छा, कोई भी Electric Dipole कितना Electric field प्रोड्यूस कर पाएगा, कितना स्ट्रॉन्ग Electric field प्रोड्यूस कर पाएगा, इस चीज का पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम एक टर्म यूज करते हैं, है ना, उसको बोलते हैं Electric Dipole moment. क्या बोलते हैं उसको? Electric Dipole moment. किसी भी Electric Dipole की Electric field को प्रोड्यूस करने की स्ट्रेंथ को बताने के लिए जो टर्म यूज होती है उसको हम क्या बोलेंगे? Electric dipole moment. ये क्या चीज बताएगी? ये बताएगी कि Electric Dipole कितना स्ट्रॉन्ग Electric field प्रोड्यूस कर सकता है, कितना पावरफुल है, है ना। इसको हम स्मॉल पी से डिनोट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है Q into two A. Q मतलब दोनों में से कोई भी एक चार्ज, Electric Dipole में दो चार्ज होंगे, दोनों बराबर मैग्नीट्यूड के हैं तो कोई भी एक ले लो, into distance between the charges, दोनों चार्जेस के बीच में जो डिस्टेंस है उससे इस चार्ज को मल्टीप्लाई कर दो, तो ये अपने पास क्या आ जाएगा, Electric Dipole moment. और देखो मैंने यहाँ पे वेक्टर सिंबल लगाया है इसके ऊपर, मतलब ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, है ना। और इसकी डायरेक्शन बताने के लिए मैं पी कैप से इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, मतलब यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। बाकी इसकी डायरेक्शन आपको याद रखनी है किधर से किधर होती है। Electric Dipole की डायरेक्शन होती है, Electric Dipole moment की डायरेक्शन होती है हमेशा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ। किधर से किधर होगी? नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ, इधर से इधर लेनी है। तो लिख भी देते हैं इधर, डायरेक्शन क्या होगी Electric Dipole moment की? डायरेक्शन होगी from minus Q to plus Q, है ना। ये चीज याद रखने वाली है। आया समझ में? तो Electric Dipole के लिए क्या-क्या चीजें याद रखोगे? क्या ये रियल में एग्जिस्ट करते हैं? हाँ जी, रियल में एग्जिस्ट करते हैं। दूसरी बात, Electric Dipole में दो इक्वल मैग्नीट्यूड के चार्ज होंगे लेकिन उनका नेचर अपोजिट होगा। एक चीज याद रखनी है, दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड एग्जैक्टली बराबर होना चाहिए और अपोजिट नेचर के होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर एक चार्ज है प्लस फाइव कुलाम और दूसरा चार्ज है माइनस थ्री कुलाम, तो क्या हम इसको Electric Dipole बोल सकते हैं? नहीं, क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल नहीं है। या फिर एक चार्ज है टेन कुलाम, दूसरा भी चार्ज है टेन कुलाम, क्या इसको हम Electric Dipole बोल सकते हैं? नहीं जी, इसको भी Electric Dipole नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि दोनों का नेचर सेम हो गया, अपोजिट नेचर होना चाहिए। आई बात समझ में? ठीक है, किसी भी Electric Dipole का टोटल चार्ज कितना होता है? हमेशा जीरो होता है। किसी भी Electric Dipole की स्ट्रेंथ को बताने के लिए कौन सी टर्म यूज करते हैं? Electric dipole moment. उसका फॉर्मूला क्या होता है? Q into two A. अच्छा, इसकी ऐसा यूनिट पूछ लेते हैं एग्जाम में बहुत बार, इधर लिख देते हैं ऐसा unit. SI unit of electric dipole moment क्या होगी? तो चार्ज की यूनिट होती है कूलाम और डिस्टेंस की क्या होती है? मीटर। तो कूलाम मीटर ये किसकी यूनिट है? Electric dipole moment की यूनिट है। बहुत बार पूछते हैं एग्जाम में, स्टार लगा देते हैं। और डायरेक्शन का भी याद रखना है, from negative charge to positive charge. ठीक है, और दोनों चार्जेस जो डायपोल में दोनों चार्जेस हैं उनको ज्वाइन करने वाली जो लाइन है उसको क्या बोलना है? उसको बोलना है डायपोल एक्सिस। और इस डायपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर सेंटर से पास होने वाली ये जो परपेंडिकुलर लाइन है इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे इक्वेटोरियल लाइन या इक्वेटोरियल एक्सिस। क्लियर है बात इतनी? ठीक है जी, चलो आगे। ये लो, अब जैसे कि अपन बात कर रहे थे कि कोई भी Electric Dipole हो उसके लिए उसके आसपास आपको Electric field कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि उसके आसपास Electric field होता है। हम दो जगह पे Electric field पता करेंगे। Electric Dipole के लिए पहली जगह जहां पे Electric field पता किया जाएगा वो है डायपोल एक्सिस और दूसरा है इक्वेटोरियल एक्सिस या इक्वेटोरियल लाइन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि किसी भी Electric Dipole की एक्सियल लाइन के ऊपर कितना Electric field होगा। कोई भी Electric Dipole आपको दे रखा हो उसकी एक्सियल लाइन के ऊपर दोनों चार्जेस के इधर कोई पॉइंट हो सकता है या उधर कोई पॉइंट हो सकता है, बीच में नहीं लेना है, साइड में लेना है इधर, या तो इधर कोई पॉइंट होगा एक्सियल लाइन पे या इधर होगा। और आपको क्या पता करना है, इस जगह पे Electric field पता करके बताना है कि कितना Electric field होगा। तो सबसे पहले तो ये कोई Electric Dipole है जिसमें ये पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है, और इसका Electric dipole moment किधर होगा? नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ, इधर से इधर होगा। और Electric dipole moment का सिंबल होता है P। अब दोनों चार्जेस के बीच में जो डिस्टेंस है उसको मान लेते हैं टू ए। अच्छा, ये डिस्टेंस हमने टू ए क्यों लिखी है, ए भी तो लिख सकते थे। ये इसलिए लेते हैं क्योंकि सेंटर से किसी भी एक चार्ज के डिस्टेंस को हम इजीली ए लिख पाए। अगर ए लोगे टोटल डिस्टेंस तो हाफ डिस्टेंस को क्या लिखना पड़ेगा, ए बाई टू लिखना पड़ेगा। उससे कैलकुलेशन थोड़ी सी टफ हो जाएगी। आसान करने के लिए हमने टोटल डिस्टेंस को क्या मान लिया, टू ए मान लिया। ये चीज याद रखनी है। अच्छा, ये जो Electric Dipole है इसके सेंटर से मान लो एक्स दूरी के ऊपर या आर दूरी मान लेते हैं, आर दूरी के ऊपर ये कोई पॉइंट है जहां पे आपको ए पॉइंट मान लो, जहां पे आपको Electric field पता करना है।
तो टारगेट समझ में आ गया। एक Electric Dipole दे रखा है, उसका Electric Dipole moment कितना है, पी। Electric Dipole moment का फॉर्मूला लिख देता हूँ, Q into two A. Direction क्या है Electric Dipole moment की, नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ। आपको पता क्या करना है, आपको इसकी एक्सियल लाइन के ऊपर ये कोई पॉइंट दे रखा है, यहाँ पे Electric field पता करना है। कैसे पता करेंगे, तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पे हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल यूज करेंगे। इन दोनों चार्जेस का अलग-अलग Electric field पता करेंगे ए पॉइंट के ऊपर, और उसके बाद में उसका वेक्टर एडिशन कर लेंगे। तो इससे हमारे पास क्या आ जाएगा, टोटल Electric field निकल के आ जाएगा। ठीक है जी। तो सबसे पहले देखो इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से यहाँ पे Electric field देखते हैं। अब पॉजिटिव चार्ज की वजह से Electric field हमेशा किधर होता है, आउटवर्ड डायरेक्शन में होता है। तो इस चार्ज को इस पॉइंट से ज्वाइन करने वाली ये जो लाइन है इसके अलोंग आउटवर्ड डायरेक्शन में चार्ज से बाहर की तरफ हमको Electric field कंसिडर करना है। इसको मैं ई छोटा सा प्लस क्यू लिख के डिनोट कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ यहाँ पे कि ई प्लस क्यू क्या है, इस पॉजिटिव चार्ज का Electric field है यहाँ पे। अच्छा, ये जो ए पॉइंट है ये इस पॉजिटिव चार्ज से कितना दूर है, तो सेंटर से तो ये दूरी है आर, और ये वाली दूरी कितनी है, सेंटर से ये वाली दूरी हाफ दूरी होगी ए, तो ये ए है और ये आर है, तो टोटल कितना हुआ, ए प्लस आर हुआ, है ना, ये ए और ये आर, तो ए प्लस आर हो गया। अच्छा, तो इस पॉजिटिव चार्ज के Electric field वहां पे होना चाहिए, लिख देते हैं इधर E plus Q equal to, formula क्या है, K Q by R square, K charge है क्यू और आर मतलब दूरी, तो ये दूरी आपको मतलब चार्ज से पॉइंट की दूरी लेनी है, आर और ए मतलब आर प्लस ए, तो आर प्लस ए का होल स्क्वायर आएगा। आया समझ में? इसी तरीके से नेगेटिव चार्ज का Electric field पता करेंगे यहाँ पे, कैसे, देखो नेगेटिव चार्ज की वजह से Electric field हमेशा इनवर्ड लेना है, चार्ज की तरफ लेना है, तो ये Electric field हो गया, इसको नाम लिख देते हैं ई माइनस क्यू, और ई माइनस क्यू कितना होगा लिख देते हैं इधर, तो चार्ज तो क्यू ही है, बस नेगेटिव उसका नेचर है, है ना, तो फॉर्मूला होगा के क्यू बाई, और ये डिस्टेंस कितनी होगी, इतनी डिस्टेंस, ये टोटल आर है उसमें से ए माइनस कर दो तो ये बचेगा आर माइनस ए, तो ये होगा आर माइनस ए का होल स्क्वायर। आया समझ में? दोनों की डायरेक्शन सेम है या अपोजिट है? दोनों Electric field एक दूसरे के अपोजिट है, और अगर ये अपोजिट है तो एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, कैंसिल करेंगे तो टोटल Electric field आपको कितना मिलेगा, तो इनमें से जो ज्यादा Electric field है उसमें से कम वाला माइनस कर दो तो रिजल्टेंट Electric field आ जाएगा। अच्छा, ज्यादा कौन सा है दोनों में, ये कैसे पता चलेगा? तो ये जो पॉइंट है ये कौन से चार्ज के ज्यादा पास है, नेगेटिव चार्ज के, तो नेगेटिव चार्ज का Electric field यहाँ पे ज्यादा होगा, पॉजिटिव चार्ज दूर है ना तो उसका Electric field वहां पे कम होगा। तो हम लिख देते हैं E minus Q minus E plus Q, negative charge के Electric field में से पॉजिटिव चार्ज के Electric field सब्ट्रैक्ट करना है। ठीक है जी।
अब देखो ई माइनस क्यू कितना, ये लिख दो K Q upon R minus A का होल स्क्वायर, और पॉजिटिव चार्ज के electric field K Q upon R plus A का होल स्क्वायर। ठीक है जी। अब एलसीएम ले लेते हैं, आर माइनस ए का square into R plus A का स्क्वायर, इधर आएगा आर प्लस ए का, अच्छा के क्यू कॉमन लिया पहले तो, ठीक है, इधर आएगा आर प्लस ए का स्क्वायर, इधर आएगा माइनस आर माइनस ए का होल स्क्वायर। ठीक है जी। अब देखो इसको थोड़ा और सॉल्व करते हैं, E equals to K Q तो मैंने कॉमन ले लिया, अपॉन में क्या आएगा पहले तो ये बताओ। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आर माइनस ए है और ये आर प्लस ए है, ये तो R square minus A square बन जाएगा, और दोनों का होल स्क्वायर है तो उसका होल स्क्वायर भी करना पड़ेगा, R square minus A square का होल स्क्वायर हो गया। ऊपर क्या आएगा ये देखो, इसको ओपन करो, ये आएगा R square plus A square plus two R A, ये आएगा A square plus R square minus two R A. अब ये बीच में माइनस है तो आर स्क्वायर और ए स्क्वायर वाली टर्म कैंसिल आपस में, ये है टू आर ए, ये है माइनस टू आर ए जो बाहर इससे मल्टीप्लाई होकर माइनस से क्या बन गया प्लस टू आर ए, तो टू आर ए इसका और टू आर ए इसका मिला के कितना हुआ फोर आर ए हुआ। ठीक है, थोड़ा और सॉल्व करते हैं। देखो E equal to K Q into, अब ये जो फोर आर ए है क्या इसको मैं two A into two R लिख सकता हूं? बोलो कोई दिक्कत इसमें? लिख सकते हैं। ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि देखो Q इंटू टू ए, इसको मिला के आप क्या बोल सकते हो, electric dipole moment. Q into two A क्या होता है, देखो उधर लिखा हुआ भी है electric dipole moment P, तो ये आ जाएगा K, ये बन गया P into two R divided by R square minus A square whole square. आया समझ में? अब एक चीज और बताओ कि यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है आर, क्या इसकी कंपैरिजन में ए की वैल्यू काफी छोटी होगी? जो डायपोल है उसके दोनों चार्जेस के बीच में एक स्मॉल डिस्टेंस होता है और ये आर उसके कंपैरिजन में काफी ज्यादा है, इसका मतलब आर की कंपैरिजन में ए बहुत छोटा होगा, है ना, डायग्राम के अकॉर्डिंग। तो अगर मैं आर को ज्यादा मान रहा हूं ए की कंपैरिजन में, तो ए स्क्वायर वाली जो टर्म है वो आर स्क्वायर वाली टर्म की कंपैरिजन में बहुत छोटी सी होगी, इसलिए हम इसको क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे आ जाएगा K P into two R divided by R power two और इसकी पावर टू यानी कि आर पावर फोर, ए स्क्वायर तो नेग्लेक्ट कर दिया। थोड़ा और सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ई इक्वल टू आर से आर कैंसिल कर दो, ये आएगा Two K P upon R cube. ये है अपना फाइनल आंसर। मतलब कोई भी Electric Dipole हो, उसकी एक्सियल लाइन के ऊपर यानी कि एक्सिस के ऊपर किसी भी पॉइंट पे Electric field कितना होता है, two K P upon R cube के बराबर होता है। और इसकी डायरेक्शन क्या होगी Electric field की? तो आपने देखा भी यहाँ पे ई माइनस क्यू ज्यादा था या ई प्लस क्यू, बताओ? ई माइनस क्यू ज्यादा था, तो जो रिजल्टेंट आएगा वो इसी डायरेक्शन में आएगा। रिजल्टेंट Electric field की डायरेक्शन क्या होगी? जो ई माइनस क्यू की डायरेक्शन है। बड़े वेक्टर में से हमेशा छोटा वेक्टर माइनस किया जाता है, ठीक है। Electric dipole moment की डायरेक्शन देखो, वो भी इधर ही है। Electric dipole moment negative charge से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होता है, इधर ही है। नेट Electric field भी इधर ही आ रहा है इस पॉइंट के ऊपर। यानी कि किसी भी Electric Dipole की एक्सियल लाइन के ऊपर कोई भी पॉइंट हो, वहां पे जो Electric field होगा वो Electric dipole moment की डायरेक्शन में ही होगा। इसलिए मैं यहाँ पे वेक्टर सिंबल लगा देता हूं जो ये शो करेगा कि जो Electric dipole moment की डायरेक्शन है वही किसकी डायरेक्शन है, Electric field की डायरेक्शन है। आया समझ में? तो Electric field की डायरेक्शन हमेशा किधर होती है, एक्सियल लाइन के ऊपर होती है, हमेशा Electric dipole moment की डायरेक्शन में। लिख भी देते हैं इधर, direction of electric field on axial line is along the direction of electric dipole moment P। ठीक है, क्लियर है एकदम। Electric Dipole की इक्वेटोरियल एक्सिस के ऊपर किसी भी पॉइंट पे Electric field फाइंड करना। अब हम क्या करने वाले हैं, Electric Dipole की जो इक्वेटोरियल लाइन है, इक्वेटोरियल लाइन मतलब डायपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर इसके सेंटर से पास होने वाली ये जो लाइन है, इसके ऊपर किसी पॉइंट पे Electric field फाइंड करके देखेंगे। प्रोसीजर वो का वो रहेगा। क्या करना है, सबसे पहले इन दोनों चार्जेस की वजह से अलग-अलग Electric field फाइंड करना है इस पॉइंट पे, ठीक है। उससे पहले मैं कुछ चीजें यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ। जैसे ये पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है, और दोनों के बीच में डिस्टेंस कितनी होती है, नॉर्मली हम टू ए से इसको डिनोट करते हैं। नॉर्मली जो डिस्टेंस है वो कितनी मानी जाती है, टू ए। तो अगर मैं बोलूँ कि ये जो डायपोल का सेंटर है ओ, इस सेंटर से किसी भी एक चार्ज की डिस्टेंस कितनी होगी, तो अगर टोटल डिस्टेंस टू ए है तो हाफ डिस्टेंस कितनी होगी, ए के बराबर होगी ना। तो ये वाली डिस्टेंस ए है, ये वाली डिस्टेंस भी ए है, और ये जो डायपोल का सेंटर है इससे इस पॉइंट की दूरी है सपोज करो आर, ठीक है। तो हमें इस पॉइंट के ऊपर Electric field फाइंड करके बताना है। साथ ही इस Electric Dipole का जो Electric dipole moment है, जो कि नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होगा, उसको भी डिनोट कर देते हैं यहाँ पे। ये Electric dipole moment है और इसकी डायरेक्शन नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होती है। इसका फॉर्मूला क्या होता है Electric dipole moment का, अभी बताया था क्यू इंटू टू ए। इन दोनों में से किसी भी एक चार्ज को दोनों चार्ज के बीच की डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दो, अपने पास क्या आ जाएगा, Electric dipole moment का फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है।
सबसे पहले तो इन दोनों चार्जेस का, ये एक चार्ज है, ये दूसरा चार्ज है, इन दोनों चार्जेस का इस पॉइंट के ऊपर Electric field फाइंड करेंगे अलग-अलग, और उसके बाद में उसका वेक्टर एडिशन करेंगे तो टोटल Electric field अपने पास निकल के आएगा। देखो सबसे पहले अगर किसी भी चार्ज की वजह से आर डिस्टेंस पे आपको Electric field फाइंड करना हो तो उसका फॉर्मूला तो आपको पता ही है। जैसे ये कोई चार्ज है क्यू, और इससे अगर मैं आर डिस्टेंस पे Electric field पता करना चाहता हूँ तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, इस पॉइंट पे Electric field का फॉर्मूला होगा के क्यू बाई आर स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला आपको यूज करना है। कौन सा formula, K Q by R square. अब इन दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड तो पता ही है, वो क्यू है, ये माइनस क्यू है। पॉजिटिव चार्ज के लिए Electric field आउटवर्ड डायरेक्शन में लेते हैं और नेगेटिव के लिए हमेशा इनवर्ड लेते हैं, ये भी याद रखना है। अच्छा, <clears throat> अब आपको इस पॉइंट पे Electric field बताना है तो इन दोनों चार्जेस से इस पॉइंट की दूरी कैलकुलेट कर लेते हैं। जैसे ये पॉजिटिव चार्ज है, इससे इस पॉइंट की दूरी कितनी होगी, तो थोड़ा ज्योमेट्री यूज करो, ये वाली डिस्टेंस ए है, ये आर है, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी, under root of R square plus A square. इसी तरीके से बताओ अगर ये ए है, ये आर है, तो ये वाली दूरी कितनी होगी, ये दूरी भी होगी R square plus A square under root. ये चीज समझ में आई क्या, ये दूरियाँ बराबर ही है। अच्छा यहाँ पे एक चीज नोटिस करो, इन दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड बराबर है, बस नेचर अपोजिट है, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है। इन दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड है क्यू, और इस पॉइंट की इन दोनों चार्जेस से दूरियाँ भी क्या है, बराबर है। इन दोनों का मैग्नीट्यूड आपस में बराबर है और ये डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस भी बराबर है। अगर डिस्टेंस बराबर है, अगर चार्जेस का मैग्नीट्यूड बराबर है, तो इन दोनों चार्जेस का इस पॉइंट पे जो Electric field आएगा वो भी मैग्नीट्यूड में क्या आएगा, इक्वल आएगा। क्योंकि चार्ज देखो दो चीजों पे डिपेंड करता है। अभी फॉर्मूला क्या बताया था, E equal to K Q by R square, तो क्यू दोनों के लिए सेम हो गया और ये डिस्टेंस भी दोनों के लिए सेम हो गई, तो Electric field क्या आएगा, सेम आएगा। उसको मैं एक साथ ही लिख रहा हूँ, E प्लस क्यू यानी कि पॉजिटिव चार्ज के Electric field और E माइनस क्यू यानी कि नेगेटिव चार्ज के Electric field उस पॉइंट पे ये बराबर होंगे। क्या होगा इनका फॉर्मूला, तो K चार्ज है Q divided by R square, R मतलब डिस्टेंस, तो डिस्टेंस तो पॉइंट की इस चार्ज से कितनी है, under root of R square plus A square, और इसका स्क्वायर करोगे तो ये अंडर रूट हट जाएगा, तो क्या आएगा, R square plus A square आएगा। ठीक है, इस वाले चार्ज का Electric field भी इस पॉइंट पे इतना ही होगा, तो ये दोनों इक्वल है, ये हमने पहले लिख दिया है यहाँ पे। डायरेक्शन और बताते हैं कि कौन सी डायरेक्शन में ये Electric field होंगे। देखो सबसे पहले तो इस पॉजिटिव चार्ज के Electric field देखो, इस पॉइंट पे आपको Electric field की डायरेक्शन देखनी है पॉजिटिव चार्ज की वजह से। तो पॉजिटिव चार्ज को इस पॉइंट से ज्वाइन करने वाली ये जो लाइन है, इस लाइन के अलोंग आउटवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि चार्ज से बाहर की तरफ आपको इस पॉइंट पे Electric field की डायरेक्शन बतानी है। यह है E प्लस क्यू, मतलब पॉजिटिव चार्ज का Electric field चार्ज से बाहर की तरफ लेना है, ठीक है। ये जो नेगेटिव चार्ज है इसका Electric field किधर होगा, तो नेगेटिव चार्ज के लिए Electric field इनवर्ड लेते हैं। इनवर्ड मतलब इस पॉइंट को चार्ज से ज्वाइन करने वाली जो लाइन है इसके अलोंग चार्ज की तरफ इनवर्ड जाना है, मतलब चार्ज की तरफ आपको डायरेक्शन कंसिडर करनी है, E माइनस क्यू। आया समझ में? पॉजिटिव चार्ज के लिए Electric field आउटवर्ड, नेगेटिव के लिए हमने इनवर्ड, ऐसे Electric field लिया है। अब इन दोनों Electric field का मैग्नीट्यूड तो हमने कैलकुलेट कर ही रखा है, इन दोनों को ऐड करना है। और ऐड करने के लिए हमको सिंपल एडिशन यूज नहीं करना, कौन सा एडिशन यूज करना है? Vector addition. उसके लिए आपको एंगल वगैरह पता होनी चाहिए कि इनके बीच में एंगल कितना है। एंगल वगैरह डिफाइन करते हैं। जैसे मान लो कि इस डायग्राम के अंदर ये वाला एंगल है थीटा, ये थीटा है तो इधर वाला एंगल भी थीटा ही होगा, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल एक जैसे हैं, ये वाला और ये वाला, है ना। ये थीटा है, अगर ये थीटा है तो देखो एग्जैक्ट बन रहा है, तो ये जो अल्टरनेट एंगल्स होते हैं ये बराबर होते हैं, ये भी थीटा ही होगा मतलब। और इसी तरीके से इधर ये थीटा है, ये एग्जैक्ट बन रहा है यहाँ पे, तो ये वाला एंगल भी क्या आएगा, थीटा के बराबर आएगा, ठीक है। अच्छा, ये अगर थीटा है तो इसके सामने की तरफ, इसके वर्टिकली अपोजिट ये वाला एंगल भी क्या होना चाहिए, थीटा होना चाहिए। दो लाइनें एक दूसरे को काटती हैं तो उनके आमने सामने वाले एंगल हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं इनको। तो एक तो ये वाली लाइन है और एक ये वाली लाइन है, ये एक दूसरे को काट रही है, तो अगर इधर एंगल थीटा है तो इसके अपोजिट यहाँ पे भी एंगल थीटा बनेगा, ठीक है। अब मैं कंपोनेंट मेथड यूज करूंगा और इन दोनों Electric field को ऐड करूंगा। कंपोनेंट करने आते हैं क्या आपको? कोई भी वेक्टर है उसका थीटा से जुड़ा हुआ कंपोनेंट क्या होता है, कॉस थीटा। जैसे ये कोई वेक्टर है ए और इस वेक्टर का मुझे एक्स एक्सिस के अलोंग यानी कि इस थीटा से जुड़ा हुआ कंपोनेंट फाइंड करना है। कैसे फाइंड करते हैं? वेक्टर का थीटा से जुड़ा हुआ कंपोनेंट, इधर जो कंपोनेंट आएगा ये आएगा ए कॉस थीटा, और दूसरे वाला कंपोनेंट क्या होता है, ए साइन थीटा। ये चीज हमको पता होनी चाहिए, ये हम यूज करेंगे अभी, ठीक है। तो यहाँ पे इस डायग्राम के अंदर देखो, इस डायग्राम के अंदर जैसे ये पॉजिटिव चार्ज का Electric field है ई प्लस क्यू, और ये वाला जो एंगल है हॉरिजॉन्टल से ये कितना है, थीटा। तो अगर मैं इस Electric field के कंपोनेंट करूंगा तो थीटा से जुड़ा हुआ जो कंपोनेंट इधर आएगा वो तो क्या होगा, बोलो, E plus Q cos theta होगा। और दूसरे वाला कंपोनेंट जो ऊपर की तरफ आएगा, मैन वेक्टर बीच में रहेगा, इसके दोनों कंपोनेंट एक इधर जाएगा और एक उधर जाएगा, तो ये आएगा E plus Q sine theta. इसी तरीके से बताओ कि ये कौन सा Electric field है, नेगेटिव चार्ज का Electric field, और ये एंगल थीटा है, तो इसका इधर जो कंपोनेंट होगा, थीटा से जुड़ा हुआ जो कंपोनेंट होता है वो होता है कॉस थीटा, यानी E minus Q cos theta आएगा। और दूसरा वाला कंपोनेंट इसके इधर होगा, मेन वेक्टर बीच में रहेगा, एक कंपोनेंट उधर होगा, एक इधर होगा, ठीक है। तो ये हमने दूसरा कंपोनेंट ले लिया, इसका नाम क्या रखेंगे, E minus Q sine theta. अब आप ये डायग्राम देख के बताओ कि यहाँ पे E plus Q sine theta और E minus Q sine theta, ये दोनों कंपोनेंट सेम डायरेक्शन में है या अपोजिट डायरेक्शन में है? अपोजिट डायरेक्शन में है, और इन दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है। कैसे? क्योंकि E plus Q और E minus Q का मैग्नीट्यूड सेम है डायग्राम के अकॉर्डिंग, ये दोनों बराबर हैं। अगर E plus Q और E minus Q बराबर है तो E plus Q sine theta और E minus Q sine theta भी इक्वल आएंगे। तो ये तो आपस में कैंसिल, क्योंकि दो वेक्टर एक दूसरे के अपोजिट होते हैं जिनका मैग्नीट्यूड बराबर होता है तो वो आपस में कैंसिल हो जाते हैं। तो ये वाले दोनों कंपोनेंट आपस में कैंसिल, सिर्फ ये दो कंपोनेंट बचे, और ये दोनों कंपोनेंट देखो एक ही डायरेक्शन में है, और अगर ये एक ही डायरेक्शन में है तो इनको डायरेक्टली आप ऐड कर सकते हो। इसका मतलब जो टोटल Electric field आपको उस पॉइंट के ऊपर मिलेगा वो मिलेगा E plus Q cos theta plus E minus Q cos theta. ये अपने पास में टोटल Electric field निकल के आएगा, ठीक है जी। अब क्योंकि E plus Q cos theta और E minus Q cos theta भी बराबर होंगे, क्योंकि E plus Q और E minus Q बराबर हैं, इसलिए मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ two into E plus Q cos theta, ऐसा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि दोनों बराबर ही है। अच्छा, ये जो E plus Q है इसका मैग्नीट्यूड यहाँ से लिख देंगे तो ये बन जाएगा formula two into E plus Q कितना बोलो, K Q by R square plus A square into cos theta कितना, तो कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। ये वाला जो राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा है उसमें ये एंगल है थीटा, एंगल के सामने वाली साइड हमेशा होती है परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये है हाइपोटेनियस। तो आपको कॉस थीटा लिखना है जो कि होगा बेस यानी कि ए और हाइपोटेनियस यानी कि under root of R square plus A square. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, A upon under root of R square plus A square लिखेंगे, ठीक है। थोड़ा सॉल्व करते हैं इसको। E इक्वल्स टू, ये देखो Q into two A, Q into two A, ये मिला के क्या बन गया, Electric dipole moment. देखो इधर फॉर्मूला लिखा है, क्या होता है Q into two A, electric dipole moment P। तो Q into two A को मैं P लिख देता हूं तो ये बन जाएगा के P डिवाइडेड बाई क्या आएगा, देखो यहाँ पे अंडर रूट का मतलब होता है पावर वन बाई टू, ये है R square plus A square, ये है under root of R square plus A square, जिसका मतलब होगा R square plus A square की पावर वन बाई टू। इसकी पावर वन है, इसकी पावर वन बाई टू है, बेस सेम है तो पावर ऐड कर देंगे, ये लिखेंगे R square plus A square power one plus one by two, यानी कि थ्री बाई टू आएगा ये। आया समझ में? तो ये अपने पास में आंसर आ गया। अब यहाँ पे एक चीज नोटिस करो कि ये जो ए डिस्टेंस है ये इस आर के कंपैरिजन में छोटी है, तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, जो आर है उसको हम बड़ा मानते हैं ए की कंपैरिजन में, इसलिए ये जो आर स्क्वायर है ये ए स्क्वायर से काफी बड़ा होगा, इसलिए ए स्क्वायर वाली टर्म को हम नेग्लेक्ट कर देंगे क्योंकि ये छोटा है। ए क्या है? ए छोटा है आर के कंपैरिजन में, आर ये वाली डिस्टेंस है, ए ये वाली डिस्टेंस है, और डायपोल के दोनों चार्जेस के बीच में स्मॉल डिस्टेंस मानी जाती है, इसलिए ए को छोटा माना जाएगा आर के कंपैरिजन में। तो ए स्क्वायर वाली टर्म को नेग्लेक्ट करोगे तो आंसर क्या आएगा? के पी अपॉन, अब ये अगर नेग्लेक्ट कर दोगे, हटा दोगे, तो आर स्क्वायर की power three by two, power की पावर दे रखी होती है तो पावर मल्टीप्लाई हो जाती है, तो two into three by two क्या बनेगा? थ्री, यानी कि आर क्यूब आ जाएगा। क्या आ जाएगा? आर क्यूब आ जाएगा। तो ये आ गया के पी अपॉन आर क्यूब, ठीक है। अच्छा, कौन सी डायरेक्शन में ये टोटल Electric field आएगा? तो आप अगर इन दोनों कंपोनेंट्स को ऐड करोगे, Electric field के जो दोनों कंपोनेंट्स हैं इन, इनको जब ऐड करोगे, ऐड सिंपली क्यों किया? क्योंकि दोनों एक ही डायरेक्शन में है, तो इनका जो रिजल्टेंट है वो भी इसी डायरेक्शन में आएगा, इसी डायरेक्शन में आपको इन दोनों का रिजल्टेंट मिलेगा। इसको मैं लिख देता हूँ ई। तो ये जो आपने ई कैलकुलेट किया है ना, वो कौन सी डायरेक्शन में है? E plus Q cos theta और E minus Q cos theta, ये दोनों ऐड होंगे तो इसी डायरेक्शन में इनका रिजल्टेंट आएगा। अच्छा, Electric Dipole moment की डायरेक्शन क्या है यहाँ पे? ये देखो दिखा रखी है, नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ, मतलब टोटल Electric field की जो डायरेक्शन है वो इसके अपोजिट आ रही है। देखो Electric Dipole moment इधर है, टोटल Electric field इधर आ रहा है, उल्टा आ रहा है ना एकदम। इसका मतलब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो मैं इसको लिखूंगा E equal to minus K P upon R cube. Minus symbol क्यों लगाया बताओ? जो नेगेटिव सिंबल है वो यहाँ पे ये बताएगा कि जो P की डायरेक्शन है, यानी कि Electric Dipole moment की डायरेक्शन है, Electric field उसके अपोजिट डायरेक्शन में। देखो कोई भी वेक्टर होता है ना, उसके आगे माइनस सिंबल लगाने से उसकी डायरेक्शन अपोजिट हो जाती है। तो P के आगे अगर आपने माइनस सिंबल लगा दिया, इसका मतलब P की डायरेक्शन अपोजिट हो गई, और वो जो अपोजिट डायरेक्शन है वो किसकी डायरेक्शन मानी जाएगी? Electric field की डायरेक्शन।
मतलब सिंपली आप ऐसे बोल सकते हो कि ई की जो डायरेक्शन है वो किधर है, वो पी के अपोजिट है। अगर ये माइनस सिंबल नहीं लगाता तो इसका मतलब ये होता है कि ई की डायरेक्शन किधर है, पी के अलोंग है। जो पी की डायरेक्शन है यानी कि Electric Dipole moment की डायरेक्शन है उसी के अलोंग है, जबकि ऐसा नहीं है, इसलिए वहाँ पे माइनस सिंबल लगा के लिखा है। अगर मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना हो ना कि कितना Electric field है, 10 20 50 कितना, तब तो आप माइनस सिंबल को हटा भी सकते हो, सीधा ये फॉर्मूला चिपका देना के पी अपॉन आर क्यूब। लेकिन जब डायरेक्शन की बात करें, डायरेक्शन भी बतानी हो तो आपको माइनस सिंबल लगाना है। ठीक है, क्लियर है ये बात। अच्छा, इक्वेटोरियल लाइन पे कितना Electric field आया, K P upon R cube, minus K P upon R cube बोल दो चाहे। और एक्सियल लाइन पे कितना आया था, two K P upon R cube. इससे पहले हमने जो एक्सियल लाइन पे Electric field फाइंड करके देखा था डायपोल की, वहाँ पे फॉर्मूला आया था two K P upon R cube. तो ये उससे क्या है, हाफ है। या ऐसा बोल दो कि एक्सिस के ऊपर या एक्सियल लाइन के ऊपर जो Electric field है वो इक्वेटोरियल लाइन से क्या होता है, डबल होता है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ इसको स्टार लगा के, ई एक्सिस, एक्सिस के ऊपर किसी भी पॉइंट पे जो Electric field होगा वो डबल होगा। किसका डबल होगा, इक्वेटोरियल लाइन पे सेम डिस्टेंस पे जो Electric field है उसका। ठीक है, आया समझ में? तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपके छोटे क्वेश्चंस में या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि एक्सियल लाइन पे और इक्वेटोरियल लाइन पे जो Electric field है उनमें क्या रिलेशन होता है। तो एक्सियल लाइन पे जो Electric field है वो डबल होता है। किसका डबल होता है, इक्वेटोरियल लाइन पे जो Electric field होगा उसका डबल होगा। ठीक है, क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, a system has two charges Q A equal to 2.5 into ten raised to power minus seven coulomb and Q B equal to minus two point five into ten raised to power minus seven coulomb, located at points A. A point कहाँ पे है, ये है जीरो जीरो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर पे, उसके कोऑर्डिनेट आपको दे रखे हैं। एंड बी, बी पॉइंट कहाँ पे है, जीरो जीरो फिफ्टीन सेंटीमीटर पे है ना, respectively. What are the total charge and electric dipole moment of the system. तो आपको टोटल चार्ज बताना है कितना होगा और Electric Dipole moment बताना है सिस्टम का। तो पहले ये कोऑर्डिनेट्स की बात कर रहा है, पहले तो वो दिखा देते हैं यहाँ पे कोऑर्डिनेट वगैरह। यहाँ पे मैं जो एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस है उसको ड्रॉ कर रहा हूँ। वैसे तो नॉर्मली हम एक्स इधर लेते हैं, वाई इधर लेते हैं, जेड इधर लेते हैं नॉर्मल कंडीशन में, लेकिन हम यहाँ पे एक्स इधर मानेंगे, वाई इधर मैं मान रहा हूँ और जेड एक्सिस में इधर मान रहा हूँ। ये थोड़ा डायग्राम इजी बनाने के लिए मैंने किया है। और ये इंटरसेक्शन पॉइंट जो तीनों एक्सिस का होता है इसको क्या बोलते हैं, ओरिजिन बोलते हैं। जो पहला पॉइंट है वो है ए और उसके कोऑर्डिनेट क्या है, zero zero minus fifteen centimetre. Zero zero का मतलब ये है कि एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, वाई कोऑर्डिनेट भी जीरो है और सिर्फ जेड कोऑर्डिनेट है, मतलब ये पॉइंट जेड एक्सिस के ऊपर होगा। कहाँ पे होगा, जेड एक्सिस पे। तो इसलिए मैंने जेड एक्सिस को यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टली मैंने उसको ड्रॉ किया है। और ये पॉइंट कौन सा है? ये है minus fifteen centimetre, zero zero minus fifteen centimetre, मतलब ये माइनस जेड एक्सिस की तरफ है। अगर माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर है तो इसका मतलब माइनस जेड एक्सिस की तरफ ये पॉइंट होगा, यहाँ पे होगा मान लो। तो ये जीरो जीरो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर वाला पॉइंट हुआ। और यहाँ पे कौन रखा हुआ है? क्यू ए चार्ज रखा हुआ है, जो कि है two point five into ten की पावर माइनस सेवन कूलाम। क्या है समझ में? फिर दूसरा जो पॉइंट है वो कौन है? वो है बी। बी कहाँ पे रखा है, या बी पॉइंट कौन है? जीरो जीरो फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो इसका भी एक्स और वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, और इसमें जो जेड कोऑर्डिनेट है वो पॉजिटिव है, देखो प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर है, इसका मतलब ये पॉजिटिव जेड एक्सिस की तरफ होगा। जैसे ये पंद्रह सेंटीमीटर इधर है तो ये पंद्रह सेंटीमीटर इधर होगा। जीरो जीरो फिफ्टीन सेंटीमीटर पे ये दूसरे वाला पॉइंट है जहां पे चार्ज क्यू बी रखा हुआ है, जो कि है minus two point five into ten raise to power minus seven coulomb. Diagram समझ में आया क्या? पॉजिटिव चार्ज इधर रखा हुआ है, नेगेटिव चार्ज इधर रखा हुआ है, कोऑर्डिनेट के अकॉर्डिंग हमने इसको ड्रॉ कर लिया। अब इसने बोला कि इसका टोटल चार्ज कितना है, टोटल चार्ज बताओ, टोटल चार्ज कितना है सिस्टम का। सिस्टम में दो चार्जेज हैं, एक तो ये और एक ये, दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो टोटल कितना आएगा बोलो? जीरो आएगा। तो total charge of the system क्या है? जीरो। पहली बात तो ये। दूसरी बात इसने पूछा है कि Electric Dipole moment कितना है सिस्टम का। अब Electric Dipole moment का फॉर्मूला क्या बताया था? Electric Dipole moment, इसका फॉर्मूला आपको बताया था P equal to Q into two A. क्या बताया था? P equal to Q into two A. Q कितना है यहाँ पे, चार्ज कितना है? अच्छा दोनों में से कोई भी एक चार्ज ले सकते हो, two point five into ten raise to power minus seven. सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखना है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो नेगेटिव है या पॉजिटिव नहीं देखना है, सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड यहाँ पे लिखा जाता है। और टू ए का मतलब क्या होता है बताओ? डिस्टेंस बिटवीन द चार्जेस। दोनों चार्जेस के बीच में ये वाली जो डिस्टेंस है इसको हमने टू ए बोला है, ये कितनी है? तो ये, ये वाला जो पॉइंट है ये सेंटर से यानी ओरिजिन से पंद्रह सेंटीमीटर इधर है और ये पंद्रह सेंटीमीटर इधर है, तो दोनों के बीच में टोटल डिस्टेंस कितनी हुई? थर्टी सेंटीमीटर हुई। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? थर्टी सेंटीमीटर, लेकिन सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करके लिखना पड़ेगा, तो टेन की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। सॉल्व करोगे तो क्या आएगा? ये आएगा सेवन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर, ये आ जाएगा माइनस एट, और कूलाम इंटू मीटर।
जो Electric Dipole moment है उसकी यूनिट क्या होती है? कूलाम मीटर, क्योंकि जो फॉर्मूला है उसमें देखो चार्ज की यूनिट कूलाम, डिस्टेंस की यूनिट मीटर, ये टू ए डिस्टेंस ही तो है, तो कूलाम मीटर किसकी यूनिट हो गई? Electric Dipole moment की। और डायरेक्शन क्या होगी Electric Dipole moment की बताओ, क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है, नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ, ये पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है, तो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ लेनी है, तो ये तो डायरेक्शन किधर है, ये तो माइनस जेड एक्सिस की तरफ हो गई, तो यहाँ पे लिख देंगे अलोंग माइनस जेड एक्सिस, ये आपका कंप्लीट आंसर हो गया। ठीक है, वेक्टर क्वांटिटीज के लिए आपको डायरेक्शन भी बतानी है, चाहे नहीं पूछे फिर भी बतानी है, ठीक है।